Why separation is a bad idea, मतलब अलग-अलग शादी के बाद पति और पत्नी का रहना ये गलत डिसीज़न क्यों हो सकता है, आपका पहला प्रश्न। और दूसरा, क्या मैं अपने पति को छोड़ करके किसी और के साथ शारीरिक संबंध बना सकती हूँ या बना सकता हूँ जब हम दोनों अलग-अलग रह रहे हैं, या Separation के ड्यूरेशन में अपने पति या पत्नी के साथ में ही शारीरिक संबंध बन सकता है या नहीं। इन दोनों ही प्रश्नों को लेंगे। नमस्कार, आपने शुरुआत की है लीगल एडवाइस में अशोक पांडे के साथ, जहां पर हम कानून के मुद्दे को बात करते हैं, कानून के डिस्कशन करते हैं इस पर्टिकुलर चैनल पर। सबसे पहले प्रश्न को लेते हैं और बात करते हैं कि why separation is a bad idea. हमेशा इसके पहले भी कई सारे वीडियोस में मैंने आपको बताया कि Separation एक अच्छा विकल्प हो सकता है, लेकिन कुछ चीज़ों के जैसे अच्छे पॉजिटिव इम्पैक्ट होते हैं वैसे कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं। तो जब कभी भी आप Separation लेने की सोचें या जुडिशियल Separation के लिए जाने का सोचें तो वहाँ पर जो इंटेंशन है उस बात में ज़रूर गौर करें। इंटेंशन का क्या मतलब है? इंटेंशन का मतलब कि आखिर आपका पति या पत्नी चाह क्या रहा है, उसका इंटेंशन क्या है, वास्तविकता क्या है, इसे ज़रा आप खंगाल ज़रूर लें। कारण यह है कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा डैमेजिंग हो सकता है, आपकी शादी को ख़राब करने के लिए, तोड़ने के लिए हो सकता है कि आपके पति ने कुछ बहाना करके आपको सेपरेट कर दिया, अलग कर दिया। अब आप क्या करेंगे? आप तो सोच रहे हैं ये कि आप आपस में जो लड़ाई झगड़ा था उसे शांत करके हमारा जो रिश्ता है वो रिकाउंसिल होगा, रीयूनाइट होगा, फिर से एक होगा। लेकिन यहाँ तो बात उल्टी पड़ गई। उसने आपको घर से बाहर निकाल दिया, फिर आपसे तलाक लेने के लिए आपको नोटिस भेज दिया और कोर्ट में आपके खिलाफ में पिटीशन डाल दी। ऐसा पत्नियों के साथ में भी होता है। पत्नी आपसे घर में कह करके गई कि मैं 10 15 20 दिन महीने भर के लिए अपने मायके जा रही हूँ। पत्नी मायके गई, वहाँ से आपको लीगल नोटिस थमा दिया, काय का? Divorce का। तो ये भी हो सकता है। इस वजह से separation is a bad idea. इसलिए आपको ये ज़रूरी ध्यान में रखना है कि इंटेंशन क्या है ऑपोजिट पार्टी का। अगर इंटेंशन क्लियर है कि ठीक है आप थोड़े टाइम तक अलग-अलग रहते हैं, और समझदारी तो यही है, थोड़े टाइम तक अलग-अलग रहते हैं, जब हमारा टेम्परेचर, जब हमारा गुस्सा वापस से शांत हो जाएगा, हम वापस बात करेंगे और अपने रिश्ते को ठीक कर लेंगे, ये एक समझदारी है। लेकिन जब इंटेंशन गड़बड़ हो कि नहीं मैं इसे कैसे भी करके घर से बाहर निकाल दूं और फिर तलाक का केस इसके खिलाफ मैं शुरू कर दूं, तो वो इंटेंशन ख़राब है। इस वजह से अलग रहना भी कई बार हार्मफुल हो सकता है, एक ख़राब विकल्प हो सकता है, आइडिया हो सकता है। तो आपको अपने पार्टनर का इंटेंशन ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है। दूसरा प्रश्न, क्या Separation के दौरान जब पति और पत्नी अलग रहते हैं, Separation के दौरान आप अपने पति के साथ शारीरिक संबंध या पति पत्नी के साथ बना सकता है या नहीं, या पति और पत्नी एक दूसरे को छोड़ किसी थर्ड पर्सन अपोजिट सेक्स के साथ शारीरिक संबंध बना सकते हैं या नहीं, Separation के दौरान में जब वो अलग-अलग रहते हैं।
भारत के कानून के हिसाब से जी कर सकते हैं। इसे हम लिव इन रिलेशनशिप भी कह सकते हैं या कोई भी आप नाम दे दें, लेकिन ये ऑपोजिट स्पाउस के लिए अडल्ट्री कह देता है। क्यों एडल्ट्री क्यों कर देता है? कारण ये है कि अभी भी आप स्टिल लीगल मैरिड स्पाउस हैं। आप जो पति पत्नी का आपका रिश्ता है वो टूटा नहीं है, खराब नहीं हुआ, समाप्त नहीं हुआ, आप केवल अलग-अलग रह रहे हैं, आपका रिश्ता अभी बचा हुआ है। जब तक आपको डिक्री या जजमेंट कोर्ट से नहीं मिल जाता है तब तक आपका तलाक नहीं माना जाएगा। इस वजह से आप जब अलग-अलग रह रहे हैं उस कंडीशन पर आप किसी और के साथ यदि शारीरिक संबंध बनाएंगे अपने पति या पत्नी को छोड़कर, तो ये एक एडल्ट्री का ग्राउंड कमिट कर देता है, एडल्ट्री का ग्राउंड आधार बना देता है, व्यभिचार का आधार बना देता है। लेकिन क्या आप अपने ही पति या पत्नी के साथ शारीरिक संबंध बना सकते हैं? एज ऑब्वियस यस, जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है। आपको ये दोनों ही प्रश्न कैसे लगे? जहां पर पहला प्रश्न था हमारा why separation is bad idea, और दूसरा should I sleep with my husband while separated और any other person while separation. तो ये दोनों ही प्रश्नों की जानकारी मैंने आपको दी। कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए अगर आपके कोई प्रश्न है, कोई सुझाव है। इसके साथ अगर डायरेक्टली आप करना चाहते हैं मुझे बात, अपॉइंटमेंट बुक करके कर सकेंगे। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली आप अपॉइंटमेंट बुक करके मुझे कर सकेंगे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।